जेभीम नमो बुद्धाय जहाववा अलीराजपुर सांसद गुमान सिंग डामोर पर 600 करोड से अधिक की राशी के भष्टाचार के जो आरोप लगे है उस पर बिजीपी सांसद गुमान सिंग डामोर को कहा कि नयतिकता के आधार पर उन्हें इस्तिफा दे देना चाहिए कांतिलाल भुरिया ने भाश्पापर आरोप लगाते हुए कहा कि पूर्व में जो लोग काले धंदे करते है वह भारती जंता पार्टी की प्राथमिकता सदस्च बन जाते है या उनको कोई बड़ापत दे दिया जाता है तो वह काले धंदे करने वाले निर्दोश हो जाते है यही भारती जंता पार्टी का काम है कांतिलाल भुरिया वरतमान बीजेपी की जिला ध्यक्षा लक्ष्मन सिंग नायक पर भी जम कर भलके वही उन पर भी गंभीर आरूप लगाए को नेतिक्ता के आधार पर तत्काल इस्तिपाति है भाजबा के नेत्रोत्व वह भी एक्षन ले उसको पार्टी से निकारे और उसके खिलाब धंदात पर कारवाय करें मनसोर सिच सुवासरा में कोरुना काल से बंदपड़ी ट्रेनों का फिर से सुवासरा स्टेशन पर स्टॉप के लिए आज रेरी अधिकारियों को भी मार्मी आदा समाच पार्टी के माध्यम से ग्यापन दिया गया ग्यापन में ये मांग की गए कि साथ दिनों के भीतर मामले का निप्टारा नहीं हुआ तो भी मार्मी समाच पार्टी रेल रो को आंदुलन चलाएगी वैसे जरूरत सिर्फ पार्टी कार्य करताओ की नहीं तो सामाच जनता की भी है जिसका जितना जल्दी हो सके निप्टारा किया जाना चाहिए मंसौर सेदीपक बसेर की रिपोर्ट इक्वैलिटी निउस के लिए आशातीत विद्या निकेतन हायर सेकेंडर स्कूल जै प्रकाष नगर देवास के वाड नमर 18 एवं 19 में स्कूली छात्रचात्राओ और शिक्षक शिक्षक काउ के साथ स्वचता की पहल की गे जिस दोरान स्कूली चात्र चात्रा और एवं स्कूली स्टाफ ने रैली की माध्यम से सफाय जागरुपता पूरे शहर एवं प्रदेश में दे कर एक मिसाल कायम की भले ही देवास्थित स्कूली बच्चों और शिक्षकों की ये तहर सरानिया है हाला कि इस पहल का दूसरा पहलू भी देखे तो देवास्थित प्रशासन पालिका पर भी सवाल खड़े होना लाजमी है अगर स्कूली बच्चों को ही परिसर की स्वचता के लिए अभियान चलाना पड़ रहा हो तो परिसर में स्वचता दोतों को पगार देनी की क्या ज़रूरत बच्चों को ही हपते में अगर एक अच्छा नाष्टा या आहार दे दिया जाए तो वे खुशी-खुशी हर हपते अपने परिसर की स्वचता रखेंगे एंपी देवास से हरी प्रसाद हरियाली के रिपोर्ट एक्वैलेटी नियूस के लिए मध्यप्रदेश में कोरोना केस में निरंतर वुर्दी हो रही है मंगलवार को 48 ने केस मिले है तीन महिनों में पहली बार एक दिन में सबसे अधिक पॉजिटिव केस मिले है इंदोर में सबसे ज्यादा यानी 32 केस मिले है इससे लंबे अरसे के बाद प्रदेश में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 300 के पार पहुँच गई है स्वास्तो विभा के मताबिक मंगलवार को इंदोर में सबसे ज्यादा यानी 32 केस मिले वही भोपाल में 6, जबलपूर उजजेन में 2-2 और रतलाम नरसिहंपूर गौालियर में भी केस मिले है इस साथ ही एक्टिव केस 280 से बढ़कर 307 हो गए है सितंबर के बाद यहाँ पहला मोका है जब एक्टिव केस बढ़कर 300 के पार गए है वही राहत की बात ये भी है कि बीते 24 गंटे में मध्यप्रदेश में एक भी मौत दर्ज नहीं हुई है मध्यप्रदेश के चतरपूर जिले में ट्रक और टैक्सि की भिरंत में दो लोगों की मौत हो गई है तीन लोग घायल हो गए है जिसमें एक बच्चा गंभीर बताया जा रहा है घायलों का उप्चार जिला स्पताल में चल रहा है हाथ सा ओर्चा रोठाना क्षेतर के पाल जासी चतरपूर रोट पर हुआ है और चारोठाना प्रभारी आनन सिंग परिहार ने बताया कि टैक्सि सवार सभी लोग उतर पुदेश के भगारी गाव के रहने वाले थे जो पानीपत में कांग करते है अपनी दादी की अंतियोष्टी कारेकरम से लोट कर पानीपत लोटने के लिए नौगाव से टैक्सी में चतरपूर आ रहे थे वह बस से पानीपत जाने वाले थे इस दवरान उनकी टैक्सी को ट्रक ने टकर मार दी ट्रक रमांक HR 38U 4330 और टैक्सी नंबर MP16R1983 के बीच जोरदार भिरन थुई घटना के बाद ट्रक ड्राइवर ट्रक लेकर फरार हो गया था पुरिस ने गौरगा के पास से ट्रक को बरामत किया है ड्राइवर और क्लीनर फरार है ट्रक को थाने ले जाया गया है वही पुरिस मामले की जाज कर रही है MP डाइर में फिलाल इतना ही इक्वैलिटी न्यूस की ताज़र ब्रिट से जुनने के लिए आप आज ही इक्वैलिटी शॉप को डाउनलोड और सब्स्राइब कर सकते है जय भी नमो बद्धाय